बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारा चैप्टर नंबर फाइव स्टार्ट हो चुक हो चुका था सिंपल इंटरेस्ट। इसमें हमने सबसे पहले फार्मूला देखा इंटरेस्ट का P R N I is equal to P R N और एक और फार्मूला है, वो देखें S is equal to P into one plus R N. ये फार्मूला किस चीज़ का है? Repayable, जो अमाउंट हमारे पास repayable होगी उसका फार्मूला है ये, repayable, ठीक है। हमारे पास जो भी लोन होगा किसी भी किस्म का, उसके जो एंड पर at the end of our loan amount repayable, उसका क्या फार्मूला है? S is equal to P into one plus R N, ठीक है। और एक और फार्मूला इंटरेस्ट का, इंटरेस्ट का फार्मूला हमारे पास है I is equal to P R N, ठीक है। आप देखें यहाँ पे जो एस है, एस अमाउंट repayable एस, ये किस चीज़ को शो करता है? ये हमारे पास वो अमाउंट है जो कि पेड या रिसीव की गई हो। Amount amount which is to be paid और या क्या की गई हो, रिसीव्ड, वो हमारे पास एस होगा। या इसे एक और नाम देते हैं फ्यूचर वैल्यू। एस को दूसरा नाम क्या देते हैं? फ्यूचर वैल्यू, ठीक हो गया। इसके बाद आई इंटरेस्ट होगा, आई इंटरेस्ट और पी प्रिंसिपल, ठीक है। इसी तरह से जो आर है वो हमारे पास होगा पीरियड इंटरेस्ट रेट, ये R, R is equal to period, time duration की बात आ जाएगी इसमें, पीरियड इंटरेस्ट रेट। और इसके अलावा जो एन है वो हमारे पास नंबर होंगे, यानी कि numbers of time period, number of time period. ठीक हो गया। ये थे हमारे पास दो फार्मूले, amount repayable और इंटरेस्ट। आगे इसकी एग्जांपल देखते हैं कि इसके क्वेश्चंस किस तरह से आएंगे। अब फॉर एग्जांपल एक एग्जांपल है हमारे पास, अगर इसकी वैल्यू दी जाए हमारे पास पी, आर और एन की। पी अगर हमारे पास हो for example P is equal to ten thousand, R zero point one दिया जाए एंड एन की वैल्यू भी दी जाए वो है वन। ठीक है, अब इन हमारे पास आई जो है वो क्या होगा, आई हमने यहाँ पे फाइंड आउट करना है। आई का फार्मूला है I is equal to P R N. देखें I is equal to P R N, P ten thousand है, ten thousand multiply by R की value zero point one and one N की वैल्यू। इसको जब कैलकुलेटर पर सॉल्व करें तो क्या आंसर आता है, थाउजेंड। इंटरेस्ट हमारे पास आ जाएगा वो है थाउजेंड। ये हमारे पास फर्स्ट एग्जांपल हो गई इसकी। ठीक है, इसके अलावा अगर हमारे पास एन दिया जाए इसी क्वेश्चंस में, अगर n is equal to five आए तो हम इसका आंसर किस तरह से निकालेंगे। पहले एन वन था, अगर इसी तरह n is equal to five आए तो देखें P ten thousand multiply by zero point one R आ गया और एन की वैल्यू है फाइव, तो ये इसी तरह से इंटरेस्ट हमारे पास फाइव थाउजेंड आएगा। ठीक हो गया। ये तो थी एग्जाम्पल थी इसकी इंटरेस्ट की। इंटरेस्ट का फार्मूला हमने इसमें पुट कर दिया है और इसके बाद हमारे पास आंसर आ गया। इसके अलावा जो amount repayable है जिसका फर्स्ट फार्मूला हमने पढ़ा है उसका क्वेश्चन किस तरह से आएगा वो देखें।
सबसे पहले हमें वैल्यूज़ दी गई होंगी, वो वैल्यूज़ लिख लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हमारे पास एस दिया जाए, S thirty two thousand and R is equal to zero point one five, similarly N is equal to ten. ठीक है, अब हमारे पास वो क्या कहते हैं, हमने एस, एस का फार्मूला इसी में पुट कर देना है। जो एस का फार्मूला है, S is equal to P into one plus R N. S किसे डिनोट करता है? फ्यूचर वैल्यू को। अब यहाँ पे एस की वैल्यू दी गई है तो यहाँ पे पुट कर दें थर्टी टू थाउजेंड, पी नहीं दी गई, इसकी वैल्यू हमने फाइंड करनी है, and one plus R zero point one five into N ten, N की वैल्यू टेन है हमारे पास। ये देखें thirty two thousand is equal to P into one plus, इसको जब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आंसर आता है वन पॉइंट फाइव। ठीक है, अब P multiply one point five को प्लस ऐड करेंगे वन के साथ, टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। ये वैल्यू ऐसे की ऐसे यहाँ पे आ जाएगी। अब इसी को टू पॉइंट फाइव को डिवाइड कर देंगे थर्टी टू थाउजेंड के साथ, तो हमारे पास P की वैल्यू आ जाएगी रुपीस में R S twelve thousand eight hundred. ये जब आपने कैलकुलेट किया तो हमारे पास P की वैल्यू आ गई। ठीक हो गया। इसके बाद एक और एग्जांपल इसी तरह से देख लेते हैं। अगर हमारे पास P की वैल्यू दी जाए, पहले तो हमने P find करना था, अब, अब अगर हमारे पास P की वैल्यू दी जाए one hundred thousand R zero point zero seven and N is equal to four, ठीक है, तो हम इसे किस तरह से सॉल्व करेंगे। अब हमने यहाँ पे क्या फाइंड करना है, पहले हमारे पास S की वैल्यू दी गई थी, हमने P find कर लिया। यहाँ पे P की वैल्यू दी गई है तो हम सिंपली S find करेंगे, P into one plus R N. S is equal to P की वैल्यू क्या है, one hundred thousand one plus zero point zero seven and multiply by four.
ये देखें, ठीक हो गया। वन थाउजेंड वैसे का वैसे आ जाएगा। One plus zero point two eight, इन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, ज़ीरो पॉइंट टू एट आ जाएगा और हमारे पास एस की वैल्यू आ जाएगी वन ट्वेंटी एट थाउजेंड। इसी तरह से हमारे पास इनके क्वेश्चंस पेपर में पूछे जाएंगे। ये था simple interest and future value हमने किस तरह से फाइंड आउट करना है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। उम्मीद करता हूँ आपको lecture की समझ आ गई होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट video में। अल्लाह हाफिज़।